नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है Vineeth Sagar. Daily one liners for exams 12 अगस्त 2022। आज के इंपॉर्टेंट वन लाइनर्स कौन कौन सा है चेक करते हैं। सबसे पहला, Zoological Survey of India publishes new book on over 1000 bird species. Zoological Survey of India एक फील्ड गाइड पब्लिश किया है दोस्तों, जिसमें 1331 एवियन स्पीशीज के बारे में डिटेल्स है। एवियन स्पीशीज मतलब बर्ड स्पीशीज, ठीक है। वैसे ज़ूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का डायरेक्टर है धृति बानर्जी, ये आप ध्यान दीजिएगा, वन लाइन इसमें पूछ सकता है। Zoological Survey of India establish हुआ था 1 जुलाई 1916 को, ठीक है। It is the leading organisation in zoological research and studies. Obvious बात है दोस्तों, zoological survey of India India में लीडिंग ऑर्गेनाइजेशन है जूलॉजिकल रिसर्च एंड स्टडीज के लिए। एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल के बारे में आपने शायद सुना होगा। जनवरी 15, 1784 को सर विलियम जोन्स ने एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल शुरू किया था। तो इसी से जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की हिस्ट्री शुरू हुआ है दोस्तों। इसके अलावा एक इंडियन म्यूजियम भी था जो 1875 में एस्टैब्लिश हुआ था। तो Indian museum, Asiatic Society of Bengal, ये सब जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का प्रेडेसेसर आप बोल सकते हो, ठीक है। और एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है दोस्तों, एशियाटिक सोसाइटी का पहला सुपर इंटेंडेंट कौन थे? Nathaniel Wallich. Now this is not so important, बस आपको जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के बारे में ध्यान रखना है। और एक बॉटनिकल सर्वे ऑफ इंडिया भी है जो प्लांट से डील करते हैं। अगला है Pradhan Mantri Awas Yojana urban. Union cabinet chaired by the prime minister of India Narendra Modi, ministry of housing and urban affairs का एक प्रपोजल अप्रूव किया है for the continuation of Pradhan Mantri Awas Yojana urban up to December 31, 2024। Pradhan Mantri Awas Yojana के बारे में आपको पता होगा, ये 2015 में लॉन्च हुआ था। एक्चुअली प्रधानमंत्री आवास योजना का ऑब्जेक्टिव है हाउसिंग फॉर ऑल और इसका टारगेट था मार्च 2022। तो कुछ रीजंस की वजह से ये टारगेट अचीव नहीं कर पाया, इसलिए अभी इस स्कीम को एक्सटेंशन दिया है दिसंबर 31, 2024 तक, ठीक है। अगर आप प्रधानमंत्री आवास योजना का ऑफिशियल वेबसाइट विजिट करोगे तो इसमें लिखा हुआ है अभी तक 12.26 मिलियन हाउसेस सैंक्शन हुआ है, मतलब 122.69 लाख हाउसेस सैंक्शन हुआ है, जिसमें से 61.77 लाख हाउसेस का कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा, प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन का जो डेडलाइन है वो अभी दिसंबर 31, 2024 हो गया। वैसे दिसंबर 2021 में प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण को भी एक्सटेंशन दिया था टिल मार्च 2024। अगला है Indo US joint research projects. Joint India US research projects will be implemented through technology innovation hubs, that is TIH. Now this is a very important news. India और यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के बीच में रिसर्च प्रोजेक्ट्स में कोलैबोरेट करने के लिए एक एग्रीमेंट साइन हुआ था। तो ये हमारा national mission on interdisciplinary cyber physical systems के अंडर आता है। तो बेसिकली एक्सचेंज प्रोग्राम्स के लिए जो बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड करना, यही इस नेशनल मिशन का काम है। वैसे N M I C P S, that is national mission on interdisciplinary cyber physical systems launch हुआ था 2018 में for a period of 5 years to enable academia, industry, government collaboration and to provide technical support for C P S implementation. तो बेसिकली साइबर फिजिकल सिस्टम्स का सिस्टम्स को इंप्लीमेंट करने के लिए जो टेक्निकल सपोर्ट चाहिए वो प्रोवाइड करता है ये जो national mission on interdisciplinary cyber physical systems है। वैसे साइबर फिजिकल सिस्टम मतलब क्या होता है दोस्तों? It combines digital cyber elements with physical objects. देखिए आजकल जितना डिजिटल टेक्नोलॉजी अवेलेबल है या फिर साइबर टेक्नोलॉजी अवेलेबल है, उसे फिजिकल ऑब्जेक्ट्स के साथ कंपेन करने का एक सिस्टम आप बोल सकते हो साइबर फिजिकल सिस्टम। जैसे कि मशीन्स में, ऑटोनॉमस व्हीकल्स में आजकल डिजिटल साइबर टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल होता है ना, इसी को ये सीपीएस बोलते हैं, ठीक है। वैसे टेक्नोलॉजी इनोवेशन हब मतलब क्या होता है? मैंने आपको बोला Indo US research projects technology innovation hubs के थ्रू इंप्लीमेंट होगा। देखिए सिंपल भाषा में ऐसा हब्स होगा जहां पे रिसर्च वगैरह कंडक्ट किया जाएगा सीपीएस का इंप्लीमेंटेशन के लिए, ठीक है। सीपीएस मतलब क्या, मैंने आपको पहले बता दिया, साइबर फिजिकल सिस्टम जो डिजिटल साइबर एलिमेंट्स को फिजिकल ऑब्जेक्ट्स के साथ कंपेन करते हैं। अगला है new virtual space museum launched by ISRO. देखिए आज़ादी का अमृत महोत्सव सेलिब्रेशन चल रहा है to mark the seventy fifth year of India's independence. तो इस वक्त हमारा national space agency Indian space research organisation एक इनोवेटिव प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है to showcase various Indian space missions and their nuances in an interactive manner through a virtual space museum called SPARK. तो स्पार्क बेसिकली एक वर्चुअल स्पेस म्यूजियम है दोस्तों। तो ये स्पार्क आईएसआरओ का first ever three D virtual space tech park है। मतलब फिजिकली कुछ भी नहीं होगा पर वर्चुअली आपको सब कुछ दिखाई देगा, ठीक है। नाउ जैसे कि museum, theatre, observatory, garden with life sized rockets, lake side cafe area, children's play area, etcetera etcetera, ठीक है। तो मेन म्यूजियम बिल्डिंग के अंदर one can navigate through the virtual facility to explore various exhibits. तो देखिए इस प्लेटफॉर्म के अंदर आईएसआरओ के अचीवमेंट्स के बारे में, सैटेलाइट्स के बारे में, लॉन्च व्हीकल्स के बारे में काफी सारे फैसिलिटीज अवेलेबल है। ये सब आप वर्चुअली विजिट कर सकते हो, ठीक है। And the visitors also get access to documents about all the top scientist. ISRO के जितने टॉप साइंटिस्ट हैं उनके बारे में भी कई सारे इंफॉर्मेशन इसमें अवेलेबल है। तो इस एप्लीकेशन का बीटा वर्जन अवेलेबल है H T T P S space park dot I S R O dot G O V dot in website में आप विजिट कर सकते हो। अगला है seven percent Indians on crypto, United Nations. United Nations conference on trade and development के हिसाब से 7.3% of India's population crypto currency own करते हैं।
और इन्होंने बोला है developing countries accounted for 15 of the top 20 economies when it comes to the share of population that owns crypto currencies. अगर आप दुनिया भर के क्रिप्टो करेंसी ऑनरशिप देखोगे तो सबसे ज्यादा लोग डेवलपिंग इकोनॉमी से बिलोंग करते हैं। जैसे कि आप देखिए दोस्तों, 12.7% यूक्रेन, रशिया 11.9, फिर Venezuela, Singapore, Kenya, US, India etcetera. तो सबसे ज्यादा क्रिप्टो करेंसी ऑन करने वाला पॉपुलेशन डेवलपिंग इकोनॉमी से रादर देन डेवलप्ड इकोनॉमीज। ध्यान दीजिएगा, ठीक है। इस तरह के स्टेटमेंट्स आपसे पूछ सकते हैं। सब सोचेंगे डेवलप्ड कंट्रीज के लोग ज्यादा क्रिप्टो करेंसीज ऑन करते हैं, पर ऐसा नहीं। टॉप 20 इकोनॉमीज अगर आप देखोगे उसमें से 15 डेवलपिंग इकोनॉमीज है। नाउ UNCTAD के बारे में, ये 1964 में एस्टैब्लिश हुआ था to promote development friendly integration of developing countries. तो डेवलपिंग कंट्रीज जितने हैं उनके बीच में डेवलपमेंट फ्रेंडली इंटीग्रेशन को प्रमोट करने के लिए 1964 में एस्टैब्लिश हुआ था UNCTAD। ये एक परमानेंट इंटर गवर्नमेंटल बॉडी है, हेडक्वार्टर है जेनीवा स्विट्जरलैंड में। नाउ UNCTAD द्वारा कई सारी इंपॉर्टेंट रिपोर्ट्स पब्लिश होते हैं दोस्तों, जैसे कि trade and development report, world investment report, least developed countries report, information and economy report, technology and innovation report, commodities and development report. ये सारे रिपोर्ट्स इंपॉर्टेंट है, इस तरह के क्वेश्चंस एग्जामिनेशन में अक्सर आते हैं, ध्यान दीजिएगा। अगला है Gaganyaan low altitude escape motor that is LEM static test successfully completed. देखिए गगनयान मिशन के बारे में आपको मालूम होगा, ISRO का मैंड मिशन है। इस मिशन के अंडर 3 फ्लाइट्स भेज दिया जाएगा ऑर्बिट में, उसमें से 2 अनमैंड फ्लाइट्स होंगे, 1 ह्यूमन स्पेस फ्लाइट होंगे। तो जिस फ्लाइट में ह्यूमंस होंगे उस मॉड्यूल का नाम है गगनयान सिस्टम मॉड्यूल या फिर ऑर्बिटल मॉड्यूल। उसमें 3 इंडियन एस्ट्रोनॉट्स रहेंगे including a woman, and it will circle Earth at a low Earth orbit at an altitude of 300 to 400 kilometer from Earth for 5 to 7 days. तो 5 से 7 दिन तक ऑर्बिटल मॉड्यूल अर्थ को ऑर्बिट करेंगे लो अर्थ ऑर्बिट में at an altitude of 300 to 400 kilometre. तो अब न्यूज़ क्या आया है दोस्तों, देखिए गगनयान प्रोजेक्ट तो चल रहा है तो अलग-अलग टेस्ट अभी चलता रहेगा। तो इसमें से low altitude escape motor of crew escape system का टेस्ट फायरिंग सक्सेसफुली कंप्लीट हुआ है। तो बेसिकली ये एक टाइप का एस्केप सिस्टम है, अगर कुछ प्रॉब्लम होता है तो जो एस्ट्रोनॉट्स है उन्हें एस्केप करने के लिए, तो ये लो अल्टीट्यूड एस्केप मोटर या फिर LEM इसका नाम है, ध्यान दीजिएगा। तो दोस्तों दैट्स इट, आई होप आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। लेक्चर की पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.